साथ्यों नमस्कार मैं सुरिंदर कुमार आपका स्वागत करता हूं आभार व्यक्त करता हूं जन्द सरोकारमंच का जिसने हमें ये प्लेट फारं दिया आप लोगों से एचर्चे चेरों को सामने लाने के लिए और आज इसी कड़ी में नरेश निर्वान जी हैं जो एक कवी लेखक हैं और शिक्षक हैं उन से आज गुष्त कूँ करेंगे हम और और साथिओ मज़ा आएगा आपको और धन्यवाद तो नरेश भाई कैसे हैं कैसे आप मैं अच्छा हूं आप अप सुना ही आप कैसे हैं जी मैं भी अच्छा हूँ और ये मोका मिजे मिला है जन सुरुकार मंच का एक बार उनको भी धन्यवाद करिए क्योंकि बहुत बढ़ा रहा है जन सुरुकार मंच का जिन्होंने एक अच्छा प्रियास है और अच्छी शुरुवाद है चर्चित लेको कव्यों को प्रकाश में लाने की इसके लिए वास्तों में साधुबाद का पात रहे जन सुरुकार मंच जी धन्यवाद जी और इसी कड़ी में हम कुछ आपसे हलके फुलके जैसे भी प्रिशन पुछेंगे वैभारिक रहेगा और कोई बढ़ा में कि आवशक्ता नहीं है बात्चीत है नॉर्मल बात्चीत है तो जिन्रेज जी आप अपना परिशे दें तो अच्छा रहेगा कह सहरनपुर के गाउंघी कला में चल्वा हूं और असी के पर्थन द्रसक में ही आसी के द्रसक में चलूँगा और शिक्षा मेरी जो है जो प्रात्मिक शिक्षा है गाउंबी हुई उसके परश्याथ इंटर गाउंगे पास में हमारे कौलिश पढ़ता है बैटा चांद वास की जो यात्रा है वह रही है और मैंने शॉच्णद का है जो मैंने कंदी-पिर अव्र-इस लिए है अब भी रूचए तो मैंने अपना विश्थ युजान Minister सकते थे या हाथ हैं इसलिए जम तरी क्लास भड़ कांट्में हो पारोगत में जो थे तो उनकी जो सिक्षन सैली थी वो मैंजे किसी और अध्यापत की सिक्षन सैली में वो चीज नजर नहीं आती थी उन्हें से बहुत परभाईत हुआ और उसी के परभाव में आकर के मैं जो है आगे हिंदी हिंदी के साथ ही आगे बढ़ता चला गया जे जे हिंदी का र देखिये उड़ी कोई भी भाच हो पहते किसी भी राश्ट की पहचान होती सवाल तो हिंद हिंदी जो है हमारे देश की एक निशानी है पहचान है और देश हर जके अपनी भास से पहचाना जाता है, हमारी दुरबाद Squee है, कि आज भी हमारी जो इंदियाIGH राष्ट्वास नहीं बन पाई है, यह राज़ भासा तक सीमित है, अगर यह राश्ट्वासा बन जाती, तो इस भासा को ओर ज् Counter-Standis and Ion Ford जाती गें प्रिवेश की बात में करेंगे लेकिन आप इस दोरान पढ़े और बच्पन भी बीटा आपका तो बच्पन जो बीटा है वो किस तरह से था गाउं जैसे गाउं आदर से बच्पन जो है बच्पन से मैं समझता हूं कि जो मेरे साथ ही थे बच्पन मैं ना कुछ देखा वार पूरी सरश्छी को देखा तो मेरे को इस पूरी सरश्छी में ही एक मिता ना है और उस कवीता उस कवीता में बच्छाइब से जीने लगा था मैं मैं खुद कभी नहीं था लेकिन जो आसपास का जो अर्जुन अर्जुन का रोल दी या तो उसका पार पर तोटब सब्सक्राइब करते बागी लोग अभीने कर दे लेकिन मैं अभीने के दोरानी थोड़ा भाउख हो गया था और मेरे वो थोड़ा उसमें जो है लगा की मनला मैंने फूस लगा की महावारत के एक पात्र को देखा जाए तब मैंने अर्जुन का अर्जुन का पाट किया था त अच्छा आप बोले थे कि हर जगह हर चीजों में आपको या स्रश्टी में आपको पेड़ पोदों में जो बैवारी को जो बच्चे खेल लए थे वो उस खेल को आप एक कवीता के रूमे ले रहे थे तो मैं सरब यह पूछना चाहरा था जब आप कभी नहीं थे तो ऐसा क अगþर कि मैं आगे चल करके जो खुषबू थी जो करुषबू थी उसको मैं कुछ नाम ने दे पा रहा था आगे चल कर कि मित्र मिले कुछ कितामे मिली और कुछ क्योंश चेतना का विगया शोब तो मैं समझे लगा कि हाँ कुछ अगर मैं कवी भी नहीं हूँ तो कवी कि कवी ता कि खुस्बु जरूर महसूस करता हूँ अच्छा सन्वेदन शीलता ये बच्पन से थे जब यहां एक दो बार जब गरामनी परवेशन में रहते हुए मैंने दो चार बार कुछ विवाद भाद यहां पर देखता था जो गरामनी समान में विवाद होते हैं परस्पर चोटी-चोटी बातों को लेकर के तो वो मुझे बहुत पीडित करते थे कि जरा-जरा सी बातों पर जो है लोग कैसी तरह सब नहीं जानगवा देते हैं और को मतलब नहीं होता कोई विशेश बात नहीं होती जिसके लिए लोग जो है यह समाज इतनी संकीनताओं में बढ़ जाता है अच्छे अच्छे तो अब हम थोड़ी सी जानकारी लेंगे कि आप जो बच्पन खेल में ना गुजर के यह संवर्ज शीलता में गुजर गया और बच्पन से आप जो है जवानी के रूम में आ गए बच्पन में यानि एक पड़ाव जो पड़ाव था वो एक बहुत सुपर से लिए आगे चलके जो है जो भी सेफार्टी थे जो भी मतलब उनका नाम ले सकते हैं कविदा मेरे कने से अपंगा जो मैं हमिए सबस्सक्याइब को गए कि कशा में घंद को पढ़ना लाया कि सी कवी को पढ़ना कि से लेखक को पढ़ना उसका जीवन परीश्या याद करना इस आफू Hal पहुत है कि मैं किसी स्कूल हो नियाला जी हुए रागय चल कर गे जो आगे केदा नात तो वह संब चीजे थि जो मेरे को कभी बनाने के, जुदू धूरा कभी को तो कभी साहने का, तो शायद में दुस्ता से कर रहा हूं, मैं कभी कभी साइद मैं यह कह सकता हूं कि जिम्हाइधारी प्राकर्ति घटना है तो मांता हूं कि आज पूरी طरश को एक मांता हूं कि कभी को मैं यह मांता हूं किसंधिक कि सैनी की तरह भी कह सकते हैं जिस तरह से वो सैनी के बलदान देने के लिए तियार रहता है उसी तरह से कभी भी जो है बहुत सारी सुख सुधाओं का बलदान दे करके और बहुत सारी शुत्रताओं का बलदान उससे उपर उठकर करके कभी तक की जा सकती है और शायद उस मा पूरा कवी और ना कवी यहो ना क्या मेहत्पोन है यह इस्तितियां को थोड़ा सा अलग-अलब करके बताई जरा कि क्यों नहीं मानते अपने आपको अगर आप कभी नहीं मानते थे आप वो मेरे श्रोता त्याय करेंगे कि मैं कभी हुँ या नहीं हूँ मैं मेरे को लगा कि मैं कवी कवीता की खुस्बू ने मेरे को कवीता के पास लाकर खड़ा किया है कवीता में जो इर्दगिर्द जो कवीता फैली विए जो खुस्बू है जो वातरान उसने उसने मेरे को उसके पास लाकर खड़ा किया है और यह श्रोता या जो भी स्यार्द् पतारा था मैं उसे को बात करेंगे कि कौन मित्र मिले थे जिन वन्होंते आपका रास्ता बदला है या रास्ता तो पता था की कवीता को दिमाग में थी लेकिन एक गाइड भी अनि His विस्का नाम बाद में लेंगे सम्मान के साथ आप लेंगे और पहले मैं आपकी कविताओं का आनन आनन का या आपकी कविताओं का गंभीर पन देखना या सुनना चाहेंगे तो एक-एक करके जरा दो-तिन कविताओं सुनाईए उसके बादम बात करते हैं ठीक है मैं इस कविताओं आप सुना रहा हूँ मेरी ये कविता है और जिसका सीषक है विश्तार सीषक है विश्तार हो रहा है एक बार फिर राष्ट ये राजमार्ग का विश्तार हो रहा है एक बार फिर राश्टिय राजमार्ग का विस्तार, फिर चला आ रहा है एक काफिला दलबल के साथ, फिर तोड़ी जा रही है गरीबी की दुलहन का घुंगट बनी, दीवारों से बचकर खड़ी हुई एक दीवार, बड़े-बड़े पईयों के नीचे कुछली जा रही है चीटी कई घजार, हो रहा है एक बार फिर राश्टिय राजमार्ग का विस्तार, उतार उतार कर फेके जा रहे हैं गोरईया के घोसले, बगुले के अंडे, मोरपंक का आधा भाग, नालियों के हवाले किये जा रहे हैं, कच्ची सकरगंदी, उबले सिंहाडे, खु हम्चा मालिक के अर्मान, तोड़े फुडे जा रहे हैं, गली में जाकते चज्जो के तार, घर के संदूक में सिप्ट के जा रहे हैं, बच्चों के खिलोने वाली दुकान के सामान, हो रहा है एक बार फिर राश्टिय राजमार्ग का निर्मान, हो रहा है तो खहेंगे लेकिन ये तरक्की का लक्षन हैं तरक्की का क्या हमारे संस्कृति को यह हमारी उन संदस्टिनाओं को तोड़ता नजर आता है जानि हमारी भावनों को कुचरता और धवस्त करता नजर आता है और जो जो हमारी मौलिक मौलिक प्रागर्थिक सरंचना थेश धर्ती की उसको उस पर बहुत बेरहमी से कुठारा घात किया जा रहा है और फिर बेघर हो रहे हैं बहुत से मजबूर बहुत सी बस्तियां उजाड़ी जा रही है तो यह करें उसके एक निशान देती है खैर दूसरी कविता दूसरी कविता का सीशक है इस बार इस बार तिरती आत्रा से लोटते हुए इस बार तिरती आत्रा से लोटते हुए हमने नदी के पानी में रुपे का सिक्का नहीं फेंका और नहीं जाक कर देखा पीपल के उस नमने पेड को जो उगाया था नदी के पुल की इटो की चाती के बीचो बीच जो उगाया था नदी के पुल की चाती के इटो के बीचो बीच घर पहुचते ही मकान की चछत से उतार ले आए पानी के म्रदभान और चावल के दाने डूबते वे जहाज का समाचा सुनकर जेव में रखे रुमाल को जेव में ही रहने दिया और आखों से आखों का हग चीन लिया सत्यना की कथा बीच में ही सुनना चोड़कर घर के आंगन में जाड़ों लगाने चल दिये बहुत बढ़िया घर के आंगन में जाड़ों लगाने चल दिये एक अगली कविता तीसरी कविता है है तुम्हारी पीड़ा है योगांडा के कुपोशित बच्चों तुम्हारे कुपोशन को किसी सामन्य क्यान की किताब ने भुना लिया है है योगांडा के कुपोशित बच्चों तुम्हारे कुपोशन को किसी सामन्य ग्यान की किताब ने भुना लिया है है कोईली की खदान में फसे भी मजदूरों तुम्हारी पीड़ा है है झाल झाल अगली कविता है मन की सांती के लिए मंगल गरह को छेड़ा जा रहा है मन की सांती के लिए मंगल गरह को छेड़ा जा रहा है मैं यहां मंदिर में आरती गा रहा हूँ मैं यहां मंदिर में आरती गा रहा हूँ वहाँ दूर देश में युद्ध का साइरन बजा जा रहा है धरम गरंट सबत समारों की सोभा बढ़ा रहे है मस्विनों का सोर बढ़ता ही जा रहा है वक्त कुछ गहड़ी का मौन मांग रहा है कोई टरक किसी कार को कुछलता आ रहा है सावधान दुनिया के नन्ने मुनो नया जमाना चला आ रहा है यह कविता जो शाहिद मैंने बहुत ही आवेग में लिखी थी और यह करोनकाल की कविता है इस कविता को मैं जुरूर सुनाना चाहूंगा चाहिए आगत है आपका तरक्की और महामारी की कैद से बहार निकलते हुए लोग सबसे पहले सराब की दुकानों की और दोड़ पड़े तरक्की और महामारी की कैद से बहार निकलते हुए लोग सबसे पहले सराब की दुकानों की और दोड़ पड़े फिर अनमने से जातर खड़े हो गए सारवजनिक वित्रन प्रनाली की अंतरगत आने वाली सरकारी रासन की उन दुकानों पर जहां आज भी पड़ा हुआ है उन मजदूरों के हिस्से का पांस किलो के हुँ चल पांस किलो चावल दस किलो के हुँ एक किलो आटा जो करोना काल में पैदल ही निकल पड़े थे हजारों किलमेटर दूर अपने घार गाउं जाने के लिए ठक कर चूर चूर होकर एक रात सो गए थे एक रात सो गए थे एक रेलवे लाइन के बीचो बीच उसी रात एक टेजरपतार कुरोरा कालिंग रेल गाड़ी उनके भूके और ठके हुए सरीर को काट कर चली गई थी उसी रात एक टेजरपतार कुरोरा कालिंग रेल गाड़ी उनके भूके और ठके हुए सरीर को काट कर चली गई थी संकट कालिंग खादे शामागरी लेकर बड़े सहर की ओर इन घटनाओं के बाद आखे पत्राई हुई जनता के मन में माईक पर बोलते हुए भगवान को अलविदा कहने की इच्छा बल्वती हुई इन घटनाओं के बाद आखे फत्राई हुई जनता के मन में माईक पर बोलते हुए भगवान को अलविदा कहने की इच्छा बल्वती हुई और पत्थर के भगवान के घर जाने के लिए व्यग्र हो उठी गरीबी की गरीबी रेखा से नीचे जीने वाले लोग गुटनों के बल बोलते हुए परभू की जैजैकार चले गरीबी रेखा के बीचों बीच खड़े होकर साइकिल पर सवार चले हर रेखा से उपर वाले संग लेकर पिकनिक का सामान चले फिर धीरे धीरे चुपके चुपके फिर धीरे धीरे चुपके चुपके सरकारी तंत्र के हर मंत्र को बिना जबे फिर धीरे चुपके चुपके सरकारी तंत्र के हर मंत्र को बिना जपे बिना किसी रहात पैकेज का इतजार किये बिना किसी वित मंत्री का भाशन सुने लग गई जनता तथा कती छोटी छोटी आर्थी गतिविदियों में किसी ने जगआड कर खरीद ली एक कुंटल मुंखफली और कोई निकाल लाया करमचारी भुष्य निदी से अब तक का जमा 35 रुपे का सारा फंड कोई निकाल लाया करमचारी भुष्य निदी से अब तक का जमा 35 रुपे का सारा फंड चालिस दर्जन चप्पल खरी धोके के भाव में नुकड नुकड रहा बेशता पिछले साथ महिनों से कोई सिर्फ पर रखकर चल पड़ा सद्यों पुरानी पीतल की पाराथ गारंटी के साथ कोई निकल पड़ा काम की तलास में ऐसे जैसे कभी महाना परताब गए थे घास की रोटियों के पास कोई निकल पड़ा ऐसे काम की तलास में जैसे महाना परताब गए थे घास की रोटियों के पास मगर इसी बीच एक हादसा और हो गया मगर इसी बीच एक हादसा और हो गया खबराने लगी हे नागरी को हे देश के नागरी को चिंता की कोई बात नहीं हमारे जीडीपी यानि के सकल घरेलू उतपाद में तेजी से वरद्धी हो रही है हमारे GDP यानि हमारे सकल गरेदू उत्पाज में तेजी से व्रद्धी हो रही है यह कविता करोना काल की कहिता थी बहुत ही गामभेरिय लिये विये है और उस दुरान जो व्याथा जो पेडाएं जो अभाव जहला है जनता ने जनता नेकास्तोर पर निम्न वरके जो लोग थे जो पहले निकल पड़े थे मजदूर उनका एक पुरा दरसा लोकन हो रहा है मतलब पुरा पुरा वो नजर आ रहा है टीवी की तरह देख रहा हूं कि जो आपकी कविता में नजर और अच्छी कविता के लिए भी बहुत अच सकता है अच्छा आप यह बताई पीछे की जो पीछे छुट गए थे कविता उने में कविता आगे भी सुनेंगे पिछला जो है उसमां पूछ रहे थे आपको कौन एक ऐसे पुरुष मिले आपको जो आपके गाइड बनके तयार हुए या उन से आपर वावी थे जो साहिते म क्या है देखे मैं दरसल इस चीज से थोड़ा बसता हुए कि क्योंकि मैं फिर वही चीज आ जाती है कि कि कविता क्या है बहुत ही मौलिक चीज है मौलिक चीज यह बिलकुल ऐसा है कि इस पर जनावी चीट लगने से कविता की जो गरीमा है उसको आधात पहुंचता है लेकिन उस परभाव से मुख्थ होने का नानी तो कविता है अगर हम किसी परभाव में कविता करते रहते हैं तो हम कविता नहीं लिग पाते फिर हम हाँ यह सुखते हैं कि राष्टा में बता रहा था उस राष्टा नहीं बलकि एक कविता की जो महा खुस्वू है वो उस व्यक्ति के पास थी जो व्यक्ति आर्थ को आपने आपको कभी खुल करके कभी नहीं मानता लेकिन वाश्टों में बहुत बड़ा कभी है और नाम ल नहीं इसमें बहुत पहले कहा देना चाहिए इसमें को दरने रही बात कभी मानना ना मानना ही हमारे हाथ में कहां है यह पार्ट को यह हमारे हाथ में लेकिन यह है कि जब हम कभी ता लिखते हैं तो कहीं न कहीं कभी तो होते ही है चोटे बड़े जो भी है मतलब प्लेट फ कहीं नहीं तो ये बात उजागर होती है कि हाँ आप क gleते हैं तो किसी कवी ने का था कि कि आत्मा की मुंक्ती की था कि मुट्धा की होती है उसाइफ कुछ इस तरह मैंने के पढ़ता था तो वह बाते में मेरे याद रहती हैं तो आप कौन सी पसंद आई साहिते की जो आप जिसको आप पढ़के आपको लगा कि मैंने कुछ या आपका रुपांतरन हो गया यानि जीवन को समझने की एक छमता बढ़ी है आपसको यह बते हैं ऐसे को किताब किताबें तो जो है काफी किताबी मैंने पढ़ी लेकिन जो सबसे जादे मेरे को अपील करती थी उस दोरान जो मैं कविता को जादे चाने लगा था कविता कविता जैसे की एक राश्तर कविता ही जिने का मकसद दे रही थी तो उस समय मैंने सिरिकान तुबर्मा की कविता थी कि मुझे उनकी कविता करना पिता मेरे यत्तफी मेरा दोश नहीं मैंने प्यारे प्यारे सपनों की भोएं जूमी थी मेरी इच्छा मासी जूमी थी आज व्यंग हूँ जिसका वैं सपना बच्छपन में बार बार देखा था तो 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 मेरे को अच्छे लगे थे कि मेरी जो कविता का स्वर है आज भी और जो मैं लिखने का प्रियास करता हूं संस्थाओं संस्थाओं की प्रति मेरी कविता में एक विद्रो है संस्थाओं जिनको हम सुवचिन तक जनकल्याण का अधार मांगते हैं तो संस्थाओं में जो गंदगी भरी हुई है संस्थाओं कहां से शुरू होती है परिवार से आपको जो है किसी लाइक भी नहीं सोड़ सकता परिवार का एक दूसरा पक्षिय भी है जहां आप बहुत सारी सुलक्षाइट ढूलते हैं वह इतना आप उसका जो असली चेहरा है स्वार्थी चेहरा होता है आज के युग में इसी प्रकार से और दूसरी संस्थाइं है जो एक के लिए बनाए गए ध्य Mail के लिए लेकिन ओर यो जाती है देखते देखते हुँ संस्थाएं जन विरोधी हो जाती है जो संगतितत ह CHS अ कसे बड़े इस तरवस्य संगतिश आक बहुत हो फ़टी जा रहे हैं ऐस facto साहिते का क्या रोल हो सकता है या है देखे मुंशी परेंचंजी ने कहा था कि साहिते क्या है राजनीती के आगे मसाल लेकर चलने वाली मसाल है जो राजनीती के आगे की चीज़ है राजनीती को रास्ता दिखाती है राजनीती यह क्या साहिते लेकिन दुरहा के हमारा यह है क के वह संवेदन सिर्व साहत्यका अज एक साहत्यकारों की ऐसी फोस्टेयार हो गई है जो तथाखती साहत्यकार है तथा करती कभी है एधिक को गभ ही तो वह डाजनीति के आगे डेकर नहीं तो हमें मैं अपने अनुसार यह किया सकते हैं तो हमें अपने अनुसार यह किया सकता हूँ कि जो तथाकथित साहित्यकारों की एक भीड सी इखटी होगी जो रादो राद साहित्यकार मनते हैं उनसे उनसे साहित्य को बचाना है तब साहित्य जो है अपना काम करना दुबारा फिर सुरू कर देगा उनसे बचाना बहुत जरूरी होता है हमने एक अगर पढ़ना और साहिते लिखना कोई बुरी चीज नहीं है यह आना चाहिए लेकिन वह साहितिकार है यह है नहीं है हमने उनको एक नाम दिया है गूगल कवी साहिते को अपना गूगल से खोला इधर से मोड़ी कुछ आपकी किसी की और कवीता तयार वो जब गूगल कवी हैं पड़ेगा हाँ मिल्कुल साहिते को उसी से बचाना है बहुत पहले कुछ लोगों ले लिखा था यह किसी और लिखक का नाम यादा है कि साहिते में हानिकारक साहिते यह लेक मैंने कही पड़ा था हानिकारक साहिते तो उस हानिकारक साहिते से जो है साहिते को मुक्ति दिलानी है तो साहिते की मौलिकता बची रहेगी जैसे आपने का साहिते तो हमेसा मैं समझता हूं कि हमारे मद्यकाली साहिते लिखा गया माते मद्यकाल में जो काव हैं हमारा समाध धार्मी कुनमाद के अगर सब्धोर है तो ऐसी स्तिती में किसी कभीर क्या हो सकता है पिर फिर विसी मद्यकाल अगांद इस तरिजम एक नया समाज के लिए रोस्मि लेकर आया कैंथे जो साहिटे उस साहिच्टे ने काम की ने काम किया भी था उन्हें की ने य संक्राचारी चारी उस सभी जो है चाहिए वो विचारक रहे हो उस समय आज भी वही जो रहत है जो मद्यकाल के कव्यों ने की थी जिस तरह इसका बातावरण आज बन चुका है वहाँ पर कलम बड़े सहाज के साथ कलम उठाने की आउशकता है यानि आप एक कविता को एक जिम्मदारी की बाइस देखते हैं ना कि स्वेंट जो तुलसिदास ने बोला था हाँ समान सुखाए वाला जो मैटर था कि कविता जो है अपने सुख के लिए भी हो सकती है लेकिन उसके जो व्यापक है व्यापक अर्थ है बड़ा है वह मसाल बनकर चले आगे-आगे इस समाज के लिए राजी ठीके लिक्राएं को रास्ता दिखाए अच्छा यह थोड़ा सम पीशे लोड़ते हैं चर्चा तो बहुत गंबिर चल लएई है पीशे क्या और यह तो आपके वर्तमान में भी है कि आप अध्यापक हैं कैसा रिस्पांस मिलता है कैसा प्रिनाम मिलता है बच्चों के ृटफी आप जैसा पढ़ा रहे हैं अरा यह पर प्राइबेट इस्कूल हम डेकिन इसी सिक्षण के दोरान मेरे को एक दो विद्धार्ती ऐसे मिलें तो कि यां थो किन अब बात करता ह zobaczy कंपी सारी बात करता था और वह एक बछ्चा models of the लिकिन और यह स्बैंकि कुछ एसड़ कि समय का कुछ अइसा प्रवाव है है कि कि अगर हमारे इंदर संस्कार भी है कविता ंज़कल बच्छों के अनधर तो उनको पथा है कि हो lider ले vast तो नहीं है और होने भी नहीं चाहिए इसकी इच्छा लेकर के मैं आना भी नहीं चाहिए अर्थ की इच्छा लेकर नहीं आना चाहिए इस शेत्र में तो वो बच्चे जो है धीरे-धीरे उसी दुनिया में चले जाते हैं अगर उनके अंदर कुछ संसकार है भी तो बचते है कि हम जो अपना अलग तरह का कोई शेद्र चुनेगे जहां इस पूजी बारी बिवस्ता में अपने को स्थापित कर सकें आज कविता को इसी से भी खत्रा है अच्छा ये बहुत ही जानकारी भरा है और आप बहुत ही अच्छे प्लेटान को जा रहे हैं जो चीज आप कह रहे हैं ये बहुत गंभीर मामला के साथ साथ मैं इस गंभीरता को और जोड़ता हूं कि जैसे में और मंगाल में महराश्ट पस्चे मंगाल और केरल चार राज्या ऐसे हैं जहां पर लोग पढ़ते हैं साथ से पढ़ते हैं और राज्जिणिर्ग हैं और इंजिन्ग भी करते हैं प्रफेसर हिंग भी बनते हैं बिजन्स मैं बशाइब लेकिन वह तो अम उनको यह भी नहीं सकते कि साइथे आदमी को जो है वो साइथे ओर पढ़के अर्थबान नहीं बन सकता उन्हसोच को हमारे हंदी पॉष्ची नी अपनाती कि साइथे भी घर घर होना चाहिए और साइथे पढ़के कोई आदमी कोई काफिर नहीं बन सकता और याज साहिते पढ़के तो आदमी बहुत कुछ बन सकता मैं इस बात को मानता हूं कि साहिते पढ़कर के ही और साहिते सीख करके ही साहिते जो है करता है और जहां तक घनारजन की वात है कि वह आ जाए और बस इस सेट्र में उसके पास कभी वह संकीरत आएं वह विद्रुबत आएं चल वह कापाट जो होता है वह साहिते एक लेखक को एक कभी को और रचना कार को पुरा समर्पन इन चीजों को दे लेगा कोई भी साहिते कार रहे रचना कार तो उसकी रचना की जो रचना धर्मीता है उसमें कमी आ जाएगी वह उसकी मॉलिक्ता में कमी आ जाएगी और अगर कहीं प्रोफिसर्स लोग हैं आप जैसे बता रहें बड़े बड़े लोग हैं जो साहिते भी नच रहे हैं पैसा वी यह हैं उसकी पास सब कुछ है तो वह आजाए लेकिन उसकी कोटी का होना चाहिए तो फिर वह सवागत योग्या है अगर प्रोफिसर है कोई बहुत बड़ा व मुझे यह लगता है कि मैंने सुना भी है कि पर्शिम मंगाल में खासकर केरल बगारा में बेबी वहां पे जब भरते हैं राजनेता तो उनसे पूछा जाता है कि आप उन्हें कितने किताबें पड़ी हैं या आप कितने किताबों के लेखक हैं इनर्जी खुद भटाचारी खुद बसू यह जो रहे हैं यह सब साहिते से जुड़े थे सब साहिते से जुड़े और इन्होंने साहिते को समाज से काटा नहीं कि साहिते घर-घर होना चाहिए इसमें कोई बुराई नहीं है और दूसरा फिर पढ़ना एक देखें इंजिनिंग करेंगे तो आप इंजिनिंग पढ़े करेंगे लेकिन उनके घर में होना चाहिए ताकि अलग जगी रहे जीवन अलग धन से हो जीवन वो हो जो अच्छा होता है तो उसको वैभार में रनने चाहिए मैं यह कहना चाहिए हाँ बिल्कुल यह अगर ऐसा हो जाये कि घर-घर साहिते पहुँचे और वेक्ती वेक्ती के हाथ में साहिते पहुँचे तो यह तो एक बहुत आदास इस्तिरी है अगर तो फिर समाज में जो क्या बोलते है उनको सकारात्मक परिवरते हैं. फिर तो सकारात्मक चीज़े आने लगेगी हमारे सवाज में. अगर हाँ साहिते की वार्सी हो जाए, घर घर में पहुंच जाए. ये सरकार इस बारे में सोच सकती है, लाइबरेरिया हैं वह धूल जाड रही है, या तो लाइबरेरिया नहीं है, या तो धूल जाड रही है, जैसे मैं आप से बता रहा है, इसकूल कालेजों में क्या है, कि वह वहाँ साहिते पहुंच रहा है, साहिते हैं, साहिते हैं, कभी पढ़े जाते हैं वह पर पाठे करम में हैं लेकिन वे परिक्षा पास करने का एक माद्या में वह वच्छा जीवन प्रीशिय आता है प्रिक्षा में उसका वह याद किया और फिर पास हुआ तो भूल गया कि कौन निराला थे कौन तुरुशी थे कौन जैसम का पर साथ थे फिर भूल जाते हैं चीज़ों को तो उनके लिए माध्यम मात रहे है परिक्षा में यह बड़ा दुखत है अपने आप में बड़ा वह फिर कि अगली कि लाज में पहुंचे नहीं का फोटो उनके जीवन का अंग नहीं बन पाता है झाल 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 साइटे में लोटना आपका और साइटेकार पतलब साइटे के माहूल में जो आप हैं और कभी कभी ठीस होती है कि मैं अगर इस कभीता मेरे गले ना पढ़ती तो मैं या क्या लगता है आपको की कभीता आपके मन से उतरने चाहिए या मन में बसने चाहिए या कभीता होना जरूरी है जीवन में जिन्दकी के साथ साथ मैं मालता हूं कि पूरा समसारी कभीता है मैंने पहले का कि अगर पूरी स्रश्टी ही कभीता है और इस कभी इस कभीता को जिसने पैजा ना को कभी भुई बेना रह नहीं सकता भले ही वूमित आ लिखे न लिखे जिस ने इस रश्टी की वास्ती कुसिवगों को मैसुस कर लिया है तो वह कभी लिख कष्ट लिखे न लिखे तो उसका जो जो व्यतरित्म त्वैं का जो है वह कोई दें हो जाए और अगर मैं मेरे अंदर इस बात को लेकर को पस्तावा नहीं है कोई टीस नहीं है कि भाई कब मैं कुछ और होता बहुत कुछ होता मैं समझता हूं कि अगर मैं कभी हूँ तो स्रश्टी की बहुत नजदीक हूँ और तो इसलिए मुझे कोई खास पस्तावा नहीं होता क्योंकि अगर बहुत सा धनार जा नहीं कर लिया होता तो क्या होता ऐसे ही होता बड़ा मोतंदर हो सकता था तो ज्यादा बड़ा पस्तावा नहीं होता कभी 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 नहीं होता इस यह द्रम्याने का आद्मी को समझने का धंग और इस में को समझने का धंग कभी तो पुरुष को और ने मैं एक है रहा हूं कि आद्मी को मतलब जी दंग से एक कभी समसाकता है जन्त को समाज को है ना वो अलग धंक की ब्रती रहती है अलग धंक की एक आधत या इसको आप मानते हैं मैं बिल्कुल मानता हो मुतलब कवीता का सीधा सम्मेधन सीरता से है और जो सम्मेधन कि दूसरे को समझे लेता है सुमिता नंद पंत ने कहा था वियोगी होगा पहला कभी आ से उपजा होगा तो कभी तो हर दर्द को मैसूस करता है हर किसी को उसके अंदर हर किसी का दर्द है मुझे कदम कदम पर चो रहाए मिलते हैं तो समझता है कभी तो हर घर चोराए को समझता है रहा को समझता है हर विप्ति को समझता है वो समझता है और वो जो रिक्तस्थान उसको बढ़ने की कोसिस करता है अगर मैं कभी दा को परिभासित करने का एक अपनी तरफ से प्रियास करूं तो मैं ऐसे कह सकता हूं कि जो रिक धूर्शना कारी का हो रहा हुझ तो यह लेखर जो है है उसको संवढ़ने का प्रियास करते है कि पीछे क्या छोड़ कर चला रहा है बहुत अच्छी जान कर रही आप से मिल ले ही है और आपकी हमें बहुत कुछ लाप भी मिला है कुछ कवियों के नाम जिसे आपको पढ़ते अच्छा लगा है अहां जैसे मैंने सिर्कांत वर्वा के दानात अगरवाल है दृशन्त कुमार है और एकांसी वास्ताव है और जी आपके अखिलेश है और यह तो आदुनी कवी है और जैसंतु प्रशाद है नीराला है अग्या है यह बहुत सारे कवी है जो अच्छे लगते हैं पढ़ने में अच्छा कवीता विधा और कहानी विधा गद और पद आजकल तो कवीता गद की तरह से लिखी जा रही है और उसको आया कवीता अप्रा के पिछिल कवीता और पहले जो क्या पहले चाहे बात चंद बात आया बहुत पहले से था दो उसमें मात्रा और घजलों में भी रदीव काफिया है लेकिन आजकल की जो कवीता है कवीता या प्रगतिशिल कवीता इससे आप मुतमेन हैं यानि यह अपना काम कर रही है जैसे मैंने पहले बता था निराला इड़क आता कि कवीता की कवीता को भी हमारे को मुक्त कराना है छंदों के बंदन से मुक्त कराना है निराला का एक अभ्यान था, अंद्रॉन था, और मैं उस बात कर समरसर करता हूं, कि कवیता उसमें अपने कोग कहह नहीं पाता था, कुई बात कही नहीं जाती, जब च्छन्द के बंधन में कवीता बन जाती है, तो उसका जो व्यापक उद्रेश्य होता है कविता का वो नहीं आपाते हो नहीं काम बदन मुँन थोड़ा जरूरी था कविता का चंदों के बंदन से बाहर आने के बाद भी कविता में एक चंद लिद्यमान है जो उसे हम गद्द कविता कहते हैं कि उसके अंदर अगर वो किसी को अंदुरित कर रही है कोई गद्द कविता, किसी पाठक को, किसे सहरते पाठक को, तो उसके लिए तो वो एक पुरा महा कावे बन जाता है, एक पंक्ती, एक सब्द किसी के जीवन को छो जाता है, तो वो ए अपन्यास पढ़ें जैसे सारा आकास पढ़ा है गोदान पढ़ा है गोदान पढ़ें और विदेशी लेकों को पढ़ा है मेक्सिकों की माँ पढ़ी है माँ पढ़ी है अब पढ़ी थी है बहुत आंदुरित करती है और बहुत मम्तोय का एक सार है कि मा को किस रूप में मतलब मा को मा की रूप में और यह बिल्कुल ऐसा लगता है कि बिल्कुल सच्ची घटना आप भी पढ़ लोगे आप तो लगेगा कि यह बिल्कुल अब लगेगा कि अधारित मा इस तरह से था और उसको अमने जब आम यहां एकटे बैठते थे उस समय जब माँ पढ़ रहे थे उपकर तो यहां वारे गाउं में बैठते थे तो एक ऐसा पात्र एक एसा चरित्र यहां गाउं में भी था जहां बैठकर के यह मैसूस करते थ सभी दोस्त बैठते थे और लगदादा की साइदी वहीं वाहां है उन्हें का अभी रूप है तो सभाव से एक कभी को गुश्चा भी आता होगा और नौर्मली बात है कि गुश्चा किस कारण आता होगा हाँ क्योंकि कभी होने से पहले हम व्यक्ति है कि इत्सान है है ना ways हम व्यक्ति है तो वह सब चीज़ वह अंदर हैं कि एक से उन्हें कभी है लेकिन हम उन्हें कुश्चा भी आता है और सब चीज आती है लेकिन उसका उसका सवरूप थोड़ा अलग होता है जो सब्सक्राइब कविता जैसा ही होता है जाने उसका उसका गुस्ता में उसके गुस्षे में भी एक कविता ही होती है मतलब अच्छा एक चीज हमेशा मुझे ख्याल आती है कि जरूरी नहीं है कि आप जो हैं लिखते हैं तो आप कवी हैं एक ग्रहनी जो है अगर गोल गोल रोटी पकाती है और सौन्दी सौन्दीस में खुश है तो क्या वो कविता नहीं रच रही है जो भी कावे में बात होती है जो भी कावे में घटना होती है इसमें कोई दो रहाएं नहीं है रोटी बना रही है तो इससे बड़ी कविता क्या हो सकता है कोई आपके किताब आई मेरी जो पांडूल इपियर तेयार है मैं ने पहले कहा कि मैं दरसल कई बार सोचा कि मैं हूँ यह नहीं कभी कविता मेरी कविता चापनी लाइक है भी है नहीं तो मैं तो एक खुसबूस उम्हें जीता रहा कविताओं की मैं किसी अच्छे कविको म मुझे अपनी कविताओं से अच्छा लगता है कि मैं दोस्रों की कविता मंतरमूद होकर सुनता हूँ और मेरे मुझे लगते हैं कि यह साथ मेरे लिए ही है यह यह जो मैं पढ़ रहा हूँ वह में बहुत आनंद आता है इसी वीच कुछ मेरे से भी लिखा गया जिन्होंने कविताओं का रूफ धारन कर लिया तो हो सकता है कि वह अब एक किताब का रूफ भी धारन कर ले पत्रका सबसे पहली है कविता चपी यहां से सानपूर से लाइन कलता था विष्व वानव तो वह मेरी पहली कविता थी वह मेरे याद है तक भी तो कहें तो मैं उसको आपको सुनाओ मिनिट रहे गांगे हैं कि दो तीन कोई मातित न तो फिर कभी हो जाएगी अगे अलग से आपका एक मंच तयार कर ले जाएगा कविता बोलती है और उसमें आप अपनी कविता ही सुना सकते हैं और मैं समय बहुत करीब करीब है तीन मिनट बाइब बाइब हैं तो मैं यह भी पूझना चाहरा था कि एक इनसान के नाते और उसके साथ-साथ जिम्मदारियां भी बहुत हैं और कविता भी साथ-साथ चलती है तो उहापोहो में आप अपना समय कैसे निकालते हैं कविता के लिए या एक बार बेट के लिखते हैं उस पर क्या मेज़ पर या अपना साइकल चलाते वे कविता तो कहीं पर भी बनने के लिए तेयार रहती है कहीं पर भी शड़क पर भी जहां पर भी होते भी से तो हमें वहीं से मिलते हैं जहां भी जो जाता है मान हमारा लेकिन जहां तक लिखने का सवाल है तो कविता अपसर मैं को लिखता हूं रात के समय लिखता हूं वैट करके और बहुत एक आभ जब होता है उसी समय लिखे जाती है तो आ जो sings कि मैंने वहत वह च्छम थे मे entsprechsi तीघ मेने तक चलती रही और फिर यह बाद में कांजब रहला है लुए काज़ा पर पाद करने पड़ते हैं तो तब जाकर कर लगता है कि यहाँ कुछ कविता जैसा आ गया साथ ही और इजाज़त चाहेंगे और समय खतम होने वाला है और जन सरुकार मंचका एक बार फिर आभार व्यक्त करेंगे कि हम जैसों को प्लेट फार्म देने के लिए बातचीत करनाने के लिए बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत इन्यवाद, नवस्पार. मैं भी जन सरुकार मंचका एक आभार विक्त करता हूं जनों नहीं मंच परदान किया और इसी के साथ बहुत-बहुत-बहुत-बहुत.